वक्त बड़ी खबर आ रही है, Yogi Adityanath और Amit Shah के बीच बैठक खत्म हो गई है। दोनों के बीच तकरीबन 1.5 घंटे बैठक चली और बैठक में अनुप्रिया पटेल भी मौजूद रही हैं। बैठक के बाद घर से निकल गए हैं मुख्यमंत्री Yogi Adityanath. आपको बता दें कि 2 दिवसीय Delhi दौरे पर पहुंचे हैं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath और अपने इस 2 दिवसीय प्रवास पर वो कई महत्वपूर्ण बैठकें करने वाले हैं, जिसमें उनकी आज मुलाकात गृहमंत्री Amit Shah से हुई है। कल वो बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा से और 10:45 बजे का वक्त मिला है प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिलने का। बहुत सारे कयास है, बहुत सारी अटकलें हैं। ये माना जा रहा है कि आगामी उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव को लेकर ये बातचीत हुई है। गृहमंत्री Amit Shah से मुलाकात के पीछे और भी कई चीजें हैं, क्योंकि इससे पहले जब लोकसभा चुनाव हुआ था पिछला, उसमें गृहमंत्री Amit Shah यूपी के प्रभारी थे और वहां पर उन्होंने बीजेपी की जो नींव रखी थी उसी के दम पर विधानसभा चुनाव भी बीजेपी ने अपने कब्जे में किया। तो हर एक जिले, हर एक विधानसभा सीट से वाकिफ है। अनुप्रिया पटेल भी उनके साथ मौजूद थी। ये दर्शाता है कि किस तरीके से आने वाले वक्त में रणनीति तैयार की जा रही है। सोशल जो पूरा एक सिस्टम है वो बैठाने की बीजेपी की तरफ से कोशिश है, सरकार की इमेज को और ज़्यादा क्लीन करने की कोशिश है। और ये भी माना जा रहा है कि कल जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात होगी तब कई ऐसी रिपोर्ट्स हैं जिन पर चर्चा होगी जो संगठन की तरफ से आला कमान के पास पहुंची है। और राहुल इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। राहुल, meeting 1.5 घंटा चली है Amit Shah के साथ और अनुप्रिया पटेल भी मौजूद थी, क्या दर्शाता है ये, क्या बातचीत हुई होगी अंदर?
देखिए, बातचीत सीधे तौर पे चुनाव को लेकर हुई होगी। अनुप्रिया पटेल की पार्टी है अपना दल, अपना दल और राजभर समाज की सोहेलदेव पार्टी ओम प्रकाश राजभर की, ये दो पार्टियां थी जिनके साथ बीजेपी 2017 के चुनाव में गई थी। और अपना दल के रिस्पॉन्स की बात करें तो अपना दल के विधायक ज़्यादा थे कांग्रेस की तुलना में, जबकि कांग्रेस समाजवादी पार्टी के साथ गठबंधन में थी 2017 याद हो तो। ऐसे में कैसे आप सभी समीकरणों को साध सकते हैं, छोटी पार्टियों को साध सकते हैं? अगर विधानसभा में बदलाव, अगर मंत्रिमंडल में बदलाव करना है तो किस लिहाज से करना होगा जिसमें सोशल इंजीनियरिंग का ख्याल रखा जाए, क्षेत्रों का ख्याल रखा जाए, क्योंकि अनुप्रिया पटेल की जो पटेल पार्टी है इसका अपना दल का असर अच्छा खासा है पूर्वी उत्तर प्रदेश में, खासतौर पर काशी के आसपास के इलाके में, कई विधानसभा क्षेत्र में। काशी इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि प्रधानमंत्री खुद वहां से लोकसभा के सांसद के तौर पर चुन के आते हैं। ऐसे में जो बैठक हुई है वो कैबिनेट विस्तार को लेकर चर्चा हो सकती है। संभावना यह है कि आगे किस तरीके से काम किया जाएगा, अगर कोई नाराजगी है छोटे राजनीतिक दलों के साथ विद इन पार्टी सरकार और संगठन के बीच में कमी है तो वो कैसे दुरुस्त की जाएगी, क्योंकि 2017 में बहुत लंबी लाइन खींची थी, 320 के आसपास गठबंधन के साथ मिलाकर के बीजेपी का जो बम्पर बहुमत था, एनडीए का जो बम्पर बहुमत था, उसकी लंबी रेखा को और कैसे बढ़ाया जा सकता है। और बीजेपी इस लिहाज से भी चुनावी मोड पर आ चुकी है क्योंकि बीएल संतोष संगठन और सरकार दोनों के नेताओं से बातचीत करके लखनऊ पहुंचते हैं। जेपी नड्डा रविवार और इतवार को बैठक लेते हैं और रिपोर्ट कार्ड प्रधानमंत्री को सौंपते हैं।
ऐसे में मान के चलिए जो बैठकों का दौर शुरू हुआ है ये निर्णायक दौर है और अगर कुछ परिवर्तन लाना है, चाहे वो योगी कैबिनेट का परिवर्तन हो या फिर जो सीटों का समीकरण है, जो जातीय समीकरण है, जो सोशल इंजीनियरिंग का समीकरण है, उसमें बदलाव लाना हो तो यही 6 से 7 महीने का वक्त है। उसके बाद मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट आ जाएगा। ऐसे में यूपी सरकार को, योगी सरकार को परफॉर्मेंस भी करनी है और साथ में अपनों को साधना भी है। जी।
जी, विकास चंद्रा भी हमारे साथ जुड़े हैं। विकास, एक चीज तो क्लियर हो गई है कि Yogi Adityanath के चेहरे पर ही उत्तर प्रदेश में बीजेपी चुनाव का बिगुल फूकेगी। अब बस उस इमेज को किस तरीके से प्रेजेंट करना है, उसी के लिए सारा खाका बुना जा रहा है।
जी निश्चित तौर पर, क्योंकि Yogi Adityanath के नेतृत्व में अगर बीजेपी वहां फिर से चुनाव मैदान में उतरेगी और काफ़ी पिछले दिनों गहमा गहमी देखी गई थी पार्टी में, काफ़ी खींचतान हुआ योगी के खिलाफ, पार्टी के अंदर असंतोष भी है एक तबके में, तो उस सब के आगे की राजनीति को अगर हम देखें तो योगी अब Delhi दौरे पर हैं, Amit Shah से मुलाकात करेंगे, प्रधान मुलाकात कर लिया, प्रधानमंत्री से उनकी मुलाकात होगी, पार्टी अध्यक्ष से मुलाकात होगी, फिर संगठन मंत्री और वहाँ के प्रभारी राधा मोहन सिंह हैं, उनके दोनों लोगों के साथ इनकी मुलाकात होगी, बाकी अन्य मंत्रियों से भी मुलाकात योगी की होने वाली है। लेकिन जहाँ तक अगर बात करें तो क्योंकि उत्तर प्रदेश बीजेपी अपने लिए सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण मानती है और किसी भी दल के लिए है जो राष्ट्रीय राजनीति में है, इसके साथ साथ बीजेपी वहाँ के इतिहास को दोहराना चाहती है। तो इसी वजह से जैसा कि राहुल कह रहे थे, बिल्कुल दुरुस्त बात कह रहे थे कि सोशल इंजीनियरिंग सबसे आगे है, सामने है, क्योंकि एक उत्तर प्रदेश में कहा जाता है कि जो एक बहुत बड़ा जो सवर्णों में सबसे ज़्यादा जिसका वोट है वो है ब्राह्मण वहाँ पर, और ब्राह्मण लोगों में नाराजगी योगी को लेकर के है, तो उस नाराजगी को तो दूर करना ही है। अगर ब्राह्मण वोट में कुछ नुकसान होता है तो दूसरी तमाम छोटी छोटी जो पार्टियां हैं या छोटे छोटे जो जातिगत समूह हैं जिनके समीकरण वहाँ की राजनीति में प्रभाव रखते हैं, उसको साध लो, क्योंकि बीजेपी की रणनीति का यह हिस्सा होता है जो कभी बीजेपी एक दो मोर्चे को नहीं खोलती है, पूरे मोर्चे को एक साथ खोलती है और सभी पे समानांतर काम करती है, एक साथ काम करती है। तो सोशल इंजीनियरिंग को भी पक्ष में लाना है, वहाँ के असंतोष को भी दूर करना है, संगठन को भी मजबूत करना है, कैबिनेट में बैलेंस भी बनाना है, ताकि चुनाव अगर सामने है तो उसके पहले जिसकी नाराजगी है उसकी नाराजगी को भी दूर किया जा सके कैबिनेट के विस्तार से। तो कई अहम बातें हैं जो योगी Delhi आए हैं, तो जब नेताओं से मिलेंगे, प्रधानमंत्री से मिलेंगे तो सब पे चर्चा होगी। देखिए, एक तरफ Yogi Adityanath गृह मंत्री से मिलकर मुलाकात कर रहे थे, वहां उनकी बैठक चल रही थी, दूसरी तरफ पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा प्रधानमंत्री के पास पहुंचे हुए हैं और वो भी पार्टी के पूरे ब्लूप्रिंट को और पूरे पार्टी की तैयारी का खाका उनके सामने पिछले 2 दिनों से रख रहे हैं।
जी जी। और विकास, खबर ये भी है बीएल संतोष भी उनके साथ मौजूद हैं।
तो एक साथ बीजेपी एक जी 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 क्योंकि संगठन में, क्योंकि जो नड्डा जो होमवर्क कर रहे हैं, जो बैठकों का दौर बीजेपी में काफ़ी पहले से चल रहा था, एक तरफ वो राजनीतिक था, दूसरी तरफ संगठन के स्तर पर था। संगठन को कैसे मजबूत किया जाए, उसका विस्तार कैसे किया जाए, कोरोना की वजह से जो देश भर में सरकार के खिलाफ असंतोष उत्पन्न हुआ है उसको कैसे संगठन और पार्टी के जरिए से दूर किया जाए, इसका पूरा एक खाका बीजेपी ने तैयार कर रखा है। बीजेपी पूरे देश भर में अभियान भी चला रही है और मजे की बात यह है कि उस पूरे अभियान पर खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की निगाह है और नरेंद्र मोदी हर बात की जानकारी ले रहे हैं। यही वजह है कि कभी भी नड्डा जाते हैं तो संगठन मंत्री साथ में होते हैं, कभी नड्डा जाते हैं तो उन नेताओं को साथ लेकर जाते हैं जिन्हें इस अभियान में जिम्मेवारी दी गई है। उन मोर्चा के अध्यक्षों को भी लेकर के जाते हैं जिन मोर्चा के अध्यक्षों को जिम्मेवारी दी गई है, जैसे युवा मोर्चा, महिला मोर्चा, SC/ST मोर्चा, किसान मोर्चा। ये चार ऐसे मोर्चे हैं जिसको अहम जिम्मेदारी कोरोना के खिलाफ जो बीजेपी ने अभियान छेड़ा है उसमें इन चार मोर्चों को जिम्मेदारी दी गई है।
जी
इसके पहले जेपी नड्डा गए थे तो वो युवा मोर्चा को लेकर के साथ में गए थे। तो एक साथ बीजेपी कई लेवल पर काम कर रही है। योगी का Delhi आना काफी महत्वपूर्ण है, क्योंकि इसमें राजनीतिक भी, संगठनिक भी और सरकारी भी सभी स्तरों पर बातचीत करके स्थिति को नियंत्रित और संतुलित करने की कोशिश की जाएगी।
जी जी विकास, मेरे वरिष्ठ सहयोगी दीपक चौरसिया इस वक्त जुड़ गए हैं। आप ये बताइए दीपक जी, किस तरीके से जो अब सबसे अगला जो चरण दिखाई दे रहा है वो यही दिखाई दे रहा है कि मंत्रिमंडल विस्तार आगे होगा, कोई चेहरे, कोई तारीख?
अब मुझे नहीं लगता कि चेहरे और तारीख इतनी जल्दी तय हो जाएंगे, क्योंकि कल सुबह 10:45 पर प्रधानमंत्री के साथ Yogi Adityanath की बैठक होगी। उसके बाद 12:30 बजे वो जेपी नड्डा से मिलेंगे और उसके बाद के जो सारे कार्यक्रम है मुख्यमंत्री ने वो आरक्षित रख रखे हैं, यानी वो समय उन्होंने जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद निकाल के रखा है। मुझे लगता है कोई फैसला होगा वो जेपी नड्डा से मुलाकात के बाद ही होगा। जेपी नड्डा और प्रधानमंत्री जी की अभी बैठक चल रही, बैठक हुई है 7 RCR में, 7 लोक कल्याण मार्ग में, ये भी बेहद महत्वपूर्ण है। और साथ ही साथ 3-4 लेवल पर फीडबैक भारतीय जनता पार्टी लेती है और चारों लेवल पर उसने लिया है। मंत्री विधायकों से फीडबैक बीएल संतोष ने लिया था। इसके अलावा कार्यकर्ताओं का फीडबैक लगातार प्रधानमंत्री और गृहमंत्री लेते हैं। आरएसएस का फीडबैक मिला, दत्तात्रेय होसबोले कई दिन लखनऊ में रहे थे, उन्होंने यहां पर कई तरह की बैठकें की और आरएसएस और बीजेपी ने मंथन करके ये तय किया है कि चुनाव तो योगी के नेतृत्व में लड़े जाएंगे, लेकिन जो निगेटिव परसेप्शन खासतौर पर दूसरी लहर कोरोना के बाद गया है उसको कैसे सुधारा जाए, उसके लिए किस तरह की सोशल इंजीनियरिंग की जाए, उस तरह से उसके लिए किस तरह आगे और लोगों को एकोमोडेट किया जाए, छोटी छोटी पार्टियों का क्या किया जाए। जैसे अनुप्रिया पटेल अपना दल काफी समय से वो नाराज चल रही हैं क्योंकि उनकी पार्टी से जिसको प्रतिनिधित्व चाहती थी मंत्रिपरिषद में नहीं मिला है। तो ऐसे में अब जो फाइनल कवायद होगी वो ये होगी कि इन चेहरों के साथ योगी चुनाव में जाएंगे, उसमें आपको सोशल इंजीनियरिंग भी दिखाई देगी, इसमें विधायकों और मंत्रियों के असंतोष को दूर करने की कोशिश होगी, इसमें थोड़ा नौकरशाही पर भी नकेल होगी और इसमें आप सभी लोग एक पेज पर हैं, खासतौर पर प्रधानमंत्री जी, जेपी नड्डा जी और Amit Shah जी और योगी जी, इसको एक सिंक्रोनाइज करने की कोशिश हो रही है। गौरतलब है कि अभी कई दौर की meeting आरएसएस, भारतीय जनता पार्टी का संगठन और सरकारी स्तर पर प्रधानमंत्री कर चुके हैं उत्तर प्रदेश के बारे में, और मेरे ख्याल से अब ये जो समय है वो निगेटिव इमेज को पॉजिटिव परसेप्शन में कैसे बदला जाए, असंतोष को कैसे दूर किया जाए, कैसे सोशल इंजीनियरिंग की जाए, इस पर ध्यान देना चाहती है भारतीय जनता पार्टी। और कल जिस तरह से जितिन प्रसाद को शामिल कराया गया और जिस तरह से आज Yogi Adityanath Delhi आए हैं और जिस तरह की मुलाकातें हो रही है, मैंने आपको बताया था इन टाइम तो Yogi Adityanath के जाने का है, लेकिन आउट टाइम नहीं है।
जी
1.5 घंटे की मुलाकात हुई है। खुद Amit Shah व्यक्तिगत स्तर पर एक एक विधानसभा कॉन्स्टिट्यूएंसी, एक एक लोकसभा और एक एक जाति और उपजाति का गणित जानते हैं और उनके चेहरों को पहचानते हैं।
जी,
तो मुझे लगता है कि एक सोशल इंजीनियरिंग के फाइन प्रिंट पर जरूर चर्चा हुई होगी।
इसीलिए ये बैठक भी बहुत महत्वपूर्ण और ये 2 दिवसीय जो उनका प्रवास है Delhi का, ये बहुत कुछ कहानी भी कहता। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का हमारे साथ जुड़ने के लिए।